आपका स्वागत है टोष्टी के टेस्टी किचन में आज मैं बनाऊंगी रसम रसम बनाने के लिए मैंने मीडियम साइज के तीन टमाटर लिए जिसे मैं इस लंबे लंबे आकार में काटूंगी और पतला पतला काटना है आपको यह बहुत ही हेल्दी डिस है इसे आप घर में जरूर ट्राइ करें और जब कोर्ड और कफ होता है उस टाइम पे आप यह रसम अगर पीते हैं तो काफी अच्छा आपको फील होगा तो इस रेसिपी को आप घर पे जरूर ट्राइ करें और यह देखे इस तरह से हमें लंबे लंबे आकार में पतला पतला इसे सारे को काट लेना है मैंने तीन टमाटर लिया है आप ज्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो आप ज्याद सांबर पॉडर सांबर पॉडर ऑप्सनल है अगर आपके पास है तो आप डाले अधर वाइस आप इस सारे मसाले से भी अच्छा टेश्ट आएगा तो इसके अलावा हमें मस्टर्ड चाहिए थोड़ा यह क्यूमिन सीट जाने जीरा प्लैक पेपर अगर आपको कफ कोल्ड ह सकते हैं और इसके अलावा यह सूखी मिर्च नमक हलदी लहसुन यह मैंने दस से बारा लिया है आप यह जब क्वंटिटी बढ़ाएंगे तो आपको लहसुन जीरा यह सब की क्वंटिटी आपको बढ़ानी होगी असके अलावा यह मैंने लिया है धनियापत्त और एक एक इसके अलावा हमने लिया है इमली का पल्प ये मैं निकाल दूँगी केवल इसका पानी यूज करूंगी मैं अब हम लोग लेंगे एक बड़ा बाउल लेने से पहले हमें एक काम और करना है वह है ये ब्लैक पिपर और ये जीरा जीरा और ये सूखी मिर्च और ये लहसुन य ये तीनों को हमें या तो आप फूट के ले ले या तो आप ग्राइंडर में डाल के इसे थोड़ा पीस ले बहुत ज्यादा पतला नहीं पीसना है लेकिन पीसना है इसे आपको मैं आपको पीस के बताती हूँ किस ता से पीसना है अब मैं इसे ग्राइंडर में डालूंगी और इसे पानी डाल के क्योंकि यह बहुत कम quantity में है तो पानी हमें डालना होगा डाल करके हमें इसे पीस लेना है यह देखे यह मैंने पीस लिया है यह पूरा आपको स्मूथ पेष्ट नहीं बनाना है आपको दरदरा सा रखना है थोड़ा और या फिर आप खल में भी कूट स हो च्शंप ने बनाए को अब हम लोग एक बाहुल लेंगे पर इसमें हम और ड़ी इसे साइड में रखी हूं अगर है आप नहीं आपके पास तरह का अगर है तो आप मिक्स तरद सकते हैं उस्तीजों क्षरसें रुखाते लिख ब लेंगे नमक according to taste नमक डाल देना है फिर थोड़ा हल्दी और यह जो मैंने पीस के रखा था यह सारा मैं इसमें एड कर दूँगी यह जो बच्वा पानी है मैं इसको धुल के इसमें अच्छे से डाल दूँगे अब मैं इसमें एड करूंगी यह इमली का यह जो पल्फ है यह मैं हटा दूँगी और यह इसका पानी मैं इसमें एड कर दूँगी उसके बाद हमें एड करना है यह रसम पॉडर यह अप्सनल है अगर आपके पास नहीं है तो आप ना यूज करें तो भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा यह मैंने डाल दिया अब इसे मैं हाथ से मिक्स करेंगी इस तरह से आपको हास से मिक्स करना है टमाटर को मैस करना है यह बहुत ही हेल्दी रेसिपी है यह साउथ इंडिया में बहुत फेमश है और यह पीने में भी बहुत अच्छा लगता है आप इसे चावल के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर आप रसम पापड भी खा सकते हैं इस च्युक्ते क्जिए इस में नुटार क्या सधुस आपको मेER चीए मतलए आंक्स करना हम जैं है हांसे मैं यह मेर् रीक का कद सापटवागा स्वाट फ्लाट्ना फ्लेख ग ड़ना यह बहुत हैँ तैल में डालने के लिए तर्के के लिए रखा थे भागकी तहलंकर में इसम किता तोरओं डाल के चाल खुपने और थोड़ा धन्या पत्त्ता अभी मिक्स करना है थोड़ा आप गार्णिश के लिए कि रक सकते हैं और फिझा इस तरह से चलाना, है तुमक्तिक काम आपको अभी ही कर लेना है बस गैस ऑन करने पर आपको केबल तरका लगाना है इसे बस आपका रेडी हो जाएगा रसं यह देखें यह हमारा मिक्स हो चुका है अच्छे से अब मैं इसमें एक चीज और है अगर आप थोड़ा खटा मिठा सा चाहते हैं तो बिल्कुल अब शुटा सा आप चैगरी चाने घुड़ गुड़ एड़ कर सकते हैं नहीं कर रहे हूं लेकिन आप गुड़ एड़ करना चाहें तो कर सकते हैं अब मैं एक कड़ाई लोंगी अगर आपको यह रसं केवल पीने वाला बनाना है तो आप इसे ग्राइंडर में आप घा सकते हैं अभी मैं यह रस она जो आप राइस में जो साओउत हिंडीय में बहुत एवहिस बनाते और एह ईसे तरह से और लोग hai ह mixing this the कभाई कि तेल गर्म कर लेंगे यह देखिए यह मैंने करई में कितना कम तेल लिया यह बहुत कम तेल में भी रिटी होता है और बहुत ही हेल्टी ए जरूर इसे ट्राइगरे हैं आप देखिए मैं इसमें सबसे पहले डालूंगी मस्टरड यह जो मैंने तड़के के लिए आपको पकाना भी ज्यादा नहीं है आपको फेबल आने देना है बस थोरा सा आएगा बस आदे मिनट तक पकाना है आपको और गैस ऑफ कर देना है इस तरह से और फ्लेम को जाइक पर मीडियum लाएं नहीं है और यह देखिए इसमें उबालाने तक आप फेट करें और बीच बीच में वीच में हिलाओं यह देखिए यह हमारे रसम में इस आधी मिनट तक बस बॉाइल करना है और बंद कर देना है बहुत आसान इसे आप घर पे ज़रूर ट्राइ करें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें अब मैं इसे देखें आदे मिनट में करें ऑंसाइक आंने किस्पर करना कि मैं सर्फ त्इखें अब मैं धुट करेंगे और इसे फटाफट एक ईक बाहूल में मैं सर्फ करूंगी यह देखें यह हमारी ररासम की रेषीपी रेडी है अब मैं इसमें थोड़ा धनिया पत्ता से गार्निस कर दोंगी और इसे जब आप सर्फ करेंगे ना तो आप इसे पापर के साथ सर्फ करें बहुत ही टेश्टी लगेगी यह आप इसे घर में जरूर ट्राइ करें और हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब करना ना भूले थैंक्यू